कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज का टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय 6 संस्थागत वित्त एवं विनियोजन पर। काफी समय से इस छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के वीडियो सीरीज यूट्यूब पर अपलोड नहीं हुए हैं। इस कारण से अभी लगातार दो दिन, आज है शनिवार, कल है रविवार, इन लगातार दो दिनों में बैक टू बैक आर्थिक सर्वेक्षण के दो वीडियोस यूट्यूब पर अपलोड होंगे। आज हम देखेंगे अध्याय 6 संस्थागत वित्त एवं विनियोजन और कल हम देखेंगे अध्याय 7 कृषि एवं संबद्ध सेवा। दोनों के दोनों टॉपिक काफी बड़े हैं और काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इससे क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है। अध्याय 6 संस्थागत वित्त एवं विनियोजन वाले टॉपिक से कथन आधारित स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, जबकि अध्याय 7 कृषि एवं संबद्ध वाले सेवा वाले टॉपिक से आपको आंकड़े वाले प्रश्न, सिंगल वन लाइनर आंकड़ों से संबंधित डाटा वाले क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। तो दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसे अच्छे से कवर कीजिएगा। दूसरा, आप में से बहुत से स्टूडेंट ये मैसेज कर रहे हैं यूट्यूब पर कि करंट अफेयर की जो वीडियो सीरीज है उसे 15 डेज वाला कंटिन्यू करें। देखिए 15 डेज वाला आपका वीडियो सीरीज कंटिन्यू हो जाता है, लेकिन एक्चुअली में क्या है कि सफिशिएंट अमाउंट में जब तक करंट अफेयर के कंटेंट हमें नहीं मिलते तब तक हम उसके वीडियोस नहीं बना पाते। ठीक है, आप, आप देखे होंगे कि जनरली हमारे जो वीडियो, जो करंट अफेयर के जो वीडियोस है ये 15 डेज में ही अपलोड होते हैं। लेकिन क्या है कि अभी जैसे हमने 1 से लेकर के 15 जून तक के करंट अफेयर का वीडियो सीरीज बनाने का प्लानिंग किया था, लेकिन जब उसे हमने टाइप किया तो मुश्किल से 3 या 4 स्लाइड ही प्रिपेयर हुए। उतने कंटेंट को रिकॉर्ड करके अपलोड करेंगे तो मुश्किल से एक 5 मिनट या 8 मिनट का वीडियो बनेगा, और इतना छोटा वीडियो बनाना हमें उतना बेनिफिशियरी नहीं लगता। ठीक है, तो जब सफिशिएंट अमाउंट में अगर करंट अफेयर कंटेंट होंगे तब जरूर आपका 15 दिन के 15 दिन आपको करंट अफेयर का कंटेंट मिलेगा। कई बार तो ऐसा हुआ है कि हमें 10-10 दिन में आपका 1 से लेकर 10, 11 से लेकर 20, आपका 21 से लेकर के 30 तारीख, यानी कि 10-10 दिन के करंट अफेयर के वीडियो भी हमने अपलोड किए हैं जब कंटेंट ज्यादा हुआ करते थे। लेकिन अभी कंटेंट ही नहीं है, इसलिए वीडियो सीरीज अभी मंथली आ रहा है। इस महीने का भी आपका 1 से लेकर के 30 जून तक के करंट अफेयर का वीडियो एक साथ अपलोड किया जाएगा जून माह के एंड में, ठीक है, या तो या फिर आपकी जुलाई माह के फर्स्ट वीक में। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। अध्याय 6 संस्थागत वित्त एवं विनियोजन, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए ये जो संस्थागत वित्त एवं विनियोजन है, इसमें हम कुछ ऐसी योजनाओं को पढ़ेंगे, कुछ ऐसी सुरक्षा बीमा योजनाओं को पढ़ेंगे जो काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो योजनाएं हैं ये काफी पहले 2014-15 के आसपास इन योजनाओं को लागू किया गया, लेकिन ये योजनाएं आज भी काफी महत्वपूर्ण बनी हुई है। उसका कारण क्या है, जब इन योजनाओं को लागू किया गया, ये योजनाएं अपने साथ हमारे देश में एक अलग वित्तीय क्रांति, एक नई वित्तीय क्रांति की इन योजनाओं ने शुरुआत करी थी। ठीक है, इसलिए ये योजनाएं आज भी महत्वपूर्ण बने हुए हैं। इनके लागू किए जाने के वर्ष से इस योजनाओं के अंतर्गत वर्तमान स्थिति में कितने हितग्राही, कितने लाभार्थी मौजूद है, इससे प्रश्न एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं। इनकी इससे कथन आधारित प्रश्न आते हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते हैं। आगे हम डिस्कस करेंगे, थोड़ा ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए सबसे बड़े नंबर पर है, जैसे यहां पर देखिए, यहां पर टेबल में कुछ योजनाओं को दर्शाया गया है। यहां पर है क्रमांक, यह है योजना, योजना कब प्रारंभ हुई, योजना के अंतर्गत कौन पात्र होंगे, योजना में क्या-क्या प्रावधान है, योजना के अंतर्गत कितना कवर या कितना लाभ मिलेगा और योजना की वर्तमान स्थिति क्या है। देखिए ध्यान समझिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका प्रधानमंत्री जनधन योजना। प्रधानमंत्री जनधन योजना हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 15 अगस्त 2014 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किले की प्राचीर से देश के ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले परिवारों को लक्षित करते हुए एक नई योजना की घोषणा की गई थी, जिसका नाम है प्रधानमंत्री जनधन योजना। जो बोल रहा हूं उसको ध्यान समझिएगा। जो नरेंद्र मोदी जी है, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके द्वारा 15 अगस्त 2014 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किले की प्राचीर से ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले परिवारों को लक्षित करते हुए इस योजना की शुरुआत की गई। अब यहां पे ग्रामीण परिवार या फिर ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले वाले परिवारों का जिक्र क्यों हो रहा है? एक्चुअली में ये जो आपकी योजना है, आपका प्रधानमंत्री जनधन योजना, ये बैंक अकाउंट खोले जाने से संबंधित है। जो ग्रामीण क्षेत्र में जो परिवार निवास करते हैं, जनरली उन परिवारों का अपना खुद का एक बैंक अकाउंट नहीं होता। आज के डेट में तो सभी का लगभग बैंक अकाउंट हो चुका है, लेकिन ये बात हो रही है 2014 के पहले की। उसका रीजन क्या था? क्योंकि जितने भी आपके कमर्शियल बैंक है, जितने भी आपका बड़े-बड़े बैंक है, उसमें अकाउंट ओपन करने के लिए एक मिनिमम डिपॉजिट देना पड़ता था, एक न्यूनतम राशि जमा करनी पड़ती थी, तभी आप अकाउंट खोल सकते थे। कम से कम 500 रुपए, 1000 रुपए, 2000 रुपए, 3000 रुपए जमा करेंगे तभी अकाउंट खुलता था। ठीक, तो इस कारण से जो आपके ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले परिवार, ग्रामीण क्षेत्र में क्या होता है, वहां के लोग जनरली रोजी पर कार्य करते हैं, डेली कमाते हैं, डेली खाते हैं। वहां के लोग अपना हजार रुपए भी कहीं एक जगह फंसा करके नहीं रखना चाहते, इसलिए वो बैंक अकाउंट खुलवाते ही नहीं। तो उन ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले परिवारों को लक्षित करते हुए नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत करी। और जो मुख्य कारण था बैंक अकाउंट ना होने का, जो मिनिमम डिपॉजिट अमाउंट था, उसे कर दिया जीरो। यानी कि इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत जीरो बैलेंस पे, जीरो, जीरो आपका जीरो बैलेंस पे भी अकाउंट ओपन किया जा सकता था। ठीक, दूसरा, ज्यादा से ज्यादा लोग इस योजना के अंतर्गत अपना अकाउंट ओपन करें, अपने खुद का एक बैंक अकाउंट ओपन करें, इसके लिए उन्होंने इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत खाता धारकों को आकर्षित करने के लिए कुछ बीमा कवर की फैसिलिटी लाई, जिस कारण से बहुत से लोगों ने इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत अपना अकाउंट खुलवाया। ठीक है, इसमें जो लक्ष्य रखा गया था वो ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले परिवारों को रखा गया था, लेकिन ये भारत के लगभग सभी लोगों को टारगेट करते हुए इस योजना की शुरुआत की गई। 15 अगस्त 2014 को नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा घोषणा किया गया था, जबकि 28 अगस्त, 28 अगस्त 2014 को यह योजना अखिल भारतीय स्तर पर लागू कर दी गई। इस योजना के अंतर्गत 10 वर्ष से अधिक आयु का कोई भी व्यक्ति, कोई भी जो है इस योजना के अंतर्गत अपना एक बैंक अकाउंट खुलवा सकता है। अब देखिए यहां बात हो रही है 10 वर्ष से अधिक। हमारे देश में क्या है, जनरली 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को वयस्क माना जाता है। ठीक, तो यहां पर बात हो रही है 10 वर्ष से अधिक, तो 10 से लेकर के 10 से लेकर के 18 वर्ष आयु वर्ग के जो होंगे ये आपके अवयस्क है, तो इन लोग अपने माता पिता, अपने गार्जियन के निगरानी पर एक अपना बैंक अकाउंट खुलवा सकते हैं। ठीक, और इस योजना के अंतर्गत जो है जीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग की सुविधा रखी गई, यानी कि कोई न्यूनतम राशि जमा करने की आवश्यकता नहीं, आप जीरो बैलेंस पे भी अपना एक अकाउंट खोल सकते हैं, एक बैंक अकाउंट खोल सकते हैं। इसमें खाता धारकों को आकर्षित करने के लिए कुछ कवर भी प्रदान किया गया, कुछ बीमा कवर प्रदान किया गया। ध्यान दीजिएगा, खाता धारकों को बीमा कवर प्रदान किया गया इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत खाता खुलवाने पर। जैसे कि अगर खाता धारक की प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत खाता खुलवाने वाले खाता धारक की खाता धारक की अगर दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है, तो दुर्घटना में मृत्यु होने की दशा में उसके नॉमिनी को, यानी कि उसके परिवार वालों को एक लाख रुपए की बीमा कवर प्रदान की जाएगी। ठीक है, इसमें एक चीज भी ऐड किया गया है, रुपे कार्ड। रुपे कार्ड का मतलब जनरली ये जो आपका रुपे कार्ड, अगर आप अपना खुद का बैंक अकाउंट खुलाने के लिए जाएंगे तो आज के डेट में अगर आप एक नॉर्मल किसी भी बैंक में जाकर के बैंक अकाउंट खुलाएंगे तो वहां पे आपको एक डेबिट कार्ड मिल जाता है और साथ ही साथ चेकबुक भी मिल जाता है। लेकिन प्रधानमंत्री जनधन योजना, मैंने क्या बताया, ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले लोगों को लक्षित किया गया है। तो इसमें अगर कोई प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत अपना अकाउंट खुलवाता है और वो बैंक के साथ एक सफिशिएंट अमाउंट में लेन देन करता है, कुछ यानी कि पांच महीने छह महीने का अवधि इसमें कुछ कैलकुलेट किया जाता है, जिसमें अगर कोई खाता धारक लगातार पैसा जमा कर रहा है, पैसा निकाल रहा है, यानी कि बैंक का एक सफिशिएंट अमाउंट में उसका यूज कर रहा है, तो उसे एक रुपे डेबिट कार्ड दिया जाएगा और उस रुपे डेबिट कार्ड धारी खाता धारक को ही इस दुर्घटना बीमा का लाभ मिलेगा। यानी कि सरकार क्या चाह रही है कि बैंक में जो है बैंक का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करे लोग, ठीक है, तभी उन्हें रुपे कार्ड मिलेगा और रुपे कार्ड मिलेगा तो उससे क्या होगा, उन्हें दुर्घटना बीमा का कवर भी मिलेगा। दूसरा चीज, इसमें जीवन बीमा भी प्रोवाइड किया जा रहा है। जीवन जीवन बीमा का मतलब यानी कि खाता धारक की अगर सामान्य परिस्थिति में मृत्यु हो जाती है, सामान्य परिस्थिति में मृत्यु हो जाती है तो उसे तीस हजार रुपए, उसके नॉमिनी को तीस हजार रुपए का बीमा कवर प्रोवाइड होगा। और इसमें ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है दस हजार। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का मतलब ये एक प्रकार का एक छोटे अमाउंट का लोन है, यानी कि अगर कोई खाता धारक बैंक से लगातार लेन देन कर रहा है, छह महीने की अवधि में एक सफिशिएंट अमाउंट में लेन देन कर रहा है, तो उसके लेन देन को देखते हुए ये ओवरड्राफ्ट की राशि डिसाइड की जाती है। दो हजार, तीन हजार, पांच हजार, आठ हजार, दस हजार, ये डिपेंड करेगा कि खाता धारक कितना लेन देन कर रहा है, उसके हिसाब से उसे मैक्सिमम दस हजार रुपए तक की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दी जाती है। ठीक, ध्यान दीजिएगा, इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत जनवरी 2022 तक के स्थिति में इसमें देखिए 44, 32, 71, 752 अगर बात करें तो 44 करोड़ 32 लाख इकहत्तर हजार सात सौ बावन खाता धारक मौजूद है। और ये जो आंकड़े हैं इसे अगर आप ध्यान देंगे तो ये आंकड़ा है थोड़ा सा संदेहास्पद। क्यों? थोड़ा सा देखिए, हमारे छत्तीसगढ़ की जनसंख्या कितनी है, वो है आपका 2.55 करोड़, 2 करोड़ 55 लाख हमारे छत्तीसगढ़ की आबादी है जनगणना 2011 के आंकड़ों के हिसाब से।
अभी वैसे तो 2021 में नए जनगणना के आंकड़े आ जाने चाहिए थे, लेकिन फिर भी अगर हम देखें, अगर वर्तमान स्थिति में हम देखें देखें तो हमारे छत्तीसगढ़ की जनसंख्या तीन गुनी या चार गुनी बढ़ी होगी। अगर तीन गुनी भी बढ़ती है तो लगभग आपका छह लाख, सात लाख, आठ लाख के, आठ करोड़ के आसपास हमारे छत्तीसगढ़ की आबादी होनी चाहिए। यहां खाता धारक कितना बता रहा है? चौवालीस करोड़ के आसपास बता रहा है। 2011 की जनगणना में कितना है? 2.55 करोड़ हमारे छत्तीसगढ़ की आबादी है। अगर उसका हम तीन गुना भी करते हैं तो ये लगभग लगभग आपका सात करोड़ या आठ करोड़ के आसपास आबादी होनी चाहिए। लेकिन यहां कितना आपका आंकड़ा बता रहा है? चौवालीस करोड़। ठीक है, अब हम, अब ये हो सकता है कि ये आंकड़ा पूरे अखिल भारतीय स्तर का आंकड़ा हो, लेकिन अगर आप देखेंगे Economic Survey की बुक में अगर आप क्रॉस चेक करेंगे तो वहां पर भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि पिछले तीन चार साल में गवर्नमेंट जो आंकड़ा पब्लिश कर रहा है ये छत्तीसगढ़ का आंकड़ा पब्लिश कर रहा है। जैसे कि लास्ट ईयर छत्तीसगढ़ में आपके इस खाता धारकों की संख्या, इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत खाता धारकों की संख्या थी 1.40 करोड़। ठीक है, इतने खाता धारक मौजूद थे इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत। अब इससे इसको अगर हम कंपेयर करेंगे तो देख लीजिए चौवालीस गुना ज्यादा है, चौवालीस करोड़ की बात हो रही है, चौवालीस करोड़ खाता धारकों की बात हो रही है। तो थोड़ा सा ये क्वेश्चन मार्क है, थोड़ा संदेह के घेरे में है। वहां पे बाकायदा टेबल बना के दिखाया भी गया है। ये जैसे बात हो रही है आपके जनवरी दो हज़ार, 2022 की, ये है आपका जनवरी 2021 का आंकड़ा, जो कि यहां इसमें बाकायदा मेंशन किया गया कि छत्तीसगढ़ में खाता धारकों की संख्या इतनी है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा ये क्वेश्चन को देख करके अटेम्प्ट कीजिएगा। आप ऑफिशियल गवर्नमेंट की Economic Survey से भी क्रॉस चेक कर सकते हैं और इस आंकड़े में मैंने किसी प्रकार का छेड़छाड़ नहीं किया है, आप जाकर के मिला सकते हैं। ठीक है, जनवरी 2022 तक की स्थिति में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। अभी लाइन से हम जो तीन योजनाएं पढ़ेंगे, ये आपके तीन योजनाएं कौन कौन सी? प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और एक है आपका अटल पेंशन योजना। ये तीनों की तीनों जो योजनाएं हैं ये आपका प्रधानमंत्री जीवन सुरक्षा योजना के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, प्रधानमंत्री जीवन नहीं, प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना, प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना के हिस्से है ये, प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना के अंतर्गत आते हैं। यानी कि 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना लाया गया और इस प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना के अंतर्गत तीन बीमा योजनाओं को शुरू किया गया था। एक था आपका प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, दूसरा था प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और एक था आपका अटल पेंशन योजना। ये तीनों की तीनों योजनाएं प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना का हिस्सा है।
ठीक है, तो देखिए अब एक एक करके इसका हम डिटेलिंग करेंगे। ठीक है, देखिए प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की शुरुआत हुई आपके 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना के अंतर्गत। इस प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत 18 से लेकर के 50 वर्ष आयु वर्ग के लोग इस जीवन बीमा योजना का लाभ ले सकते हैं। इसमें 330 रुपए की वार्षिक प्रीमियम राशि देनी होती है और इसके अंतर्गत जो आपका खाता धारक है यानी कि जो बीमा धारक है, अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु होने की दशा में उसके नॉमिनी को 2 लाख रुपए की राशि दी जाएगी। हमारे प्रदेश में इस प्रधानमंत्री जीवन इस प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत हमारे प्रदेश में 21.10 लाख लाभार्थी, 21.10 लाख लाभार्थी इस योजना के अंतर्गत शामिल है आपकी जून 2021 तक की स्थिति में। जून 2021 तक की स्थिति में इस प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत हमारे प्रदेश में कितने 21.10, ठीक है, 21.10, 21.10 लाख लाभार्थी जो है इस जीवन बीमा के अंतर्गत शामिल है। ठीक, अब देखिए इसमें प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाता है, कथन आधारित प्रश्न। प्रश्न क्या दिया जाएगा, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की शुरुआत 9 मई 2015 को हुई। इस योजना के अंतर्गत 18 से लेकर के 50 वर्ष आयु वर्ग के लोग पात्र होंगे। इस योजना की वार्षिक प्रीमियम राशि 330 रुपए वार्षिक प्रीमियम निर्धारित की गई है। इसके अंतर्गत बीमा धारक की मृत्यु होने पर 2 लाख रुपए की बीमा राशि प्रदान की जाती है। ये तो चार स्टेटमेंट हो गया। अब इसमें डेट चेंज कर देगा, या पात्रता का जो वर्ष है 18 से लेकर के 60 वर्ष कर देगा, या प्रीमियम राशि 330 के जगह 230 या 350 कर देगा, बीमा की राशि जो है ये आपका 2 लाख के जगह 1 लाख या 3 लाख कर देगा। तो ऐसे जो है कथन आधारित प्रश्न दे देगा और पूछेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, कौन सा कथन असत्य है। ठीक है, तो थोड़ा सा देख करके सॉल्व करना है ऐसे क्वेश्चन को। थर्ड नंबर पर है आपका प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसकी भी शुरुआत हुई आपके 9 मई 2015 को। इस योजना के अंतर्गत 18 से लेकर के 70 वर्ष आयु वर्ग के लोग इस इस प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के लिए पात्र होंगे। इसमें जो प्रीमियम राशि है वो बारह रुपए वार्षिक प्रीमियम राशि निर्धारित की गई है। इस इस प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत जो बीमा धारक है अगर उसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, मृत्यु हो जाती है या स्थायी विकलांगता की दशा में 2 लाख रुपए का कवर प्रदान किया जाएगा, जबकि अस्थायी विकलांगता की दशा में बीमा धारक को 1 लाख रुपए का बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। इसके इस योजना के अंतर्गत, इस सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत हमारे प्रदेश में 72.10 लाख, ठीक है, बहत्तर दशमलव एक शून्य लाख लाभार्थी इस योजना के अंतर्गत जून 2021 तक के स्थिति में शामिल है। ठीक, अब देखिए ध्यान दीजिएगा, यहां पर जो है जैसे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसमें जो राशि निर्धारित की गई है 330 और ये जो 12 रुपए की जो वार्षिक प्रीमियम राशि है, इस, इस बीमा में योजना में शामिल होने के लिए क्या करना होगा कि जो बीमा धारक है उसे अपना बैंक अकाउंट इस योजना से लिंक करना होता है।
साल में एक बार 330 रुपए की राशि या इस बीमा योजना के अंतर्गत 12 रुपए की राशि ऑटोमेटिकली उसके अकाउंट से डेबिट हो जाती है। लेकिन अगर मान लीजिए किसी किसी बीमा बीमा धारक ने अपने बैंक अकाउंट में इस 330 रुपए का मिनिमम बैलेंस मेंटेन ही नहीं किया, यानी कि उसके अकाउंट में मान लीजिए 200 रुपए है और अमाउंट कितना है 330 रुपए, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि प्रीमियम राशि तो डेबिट नहीं हो पाएगी, तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये जो आपका सुरक्षा जीवन ज्योति सुरक्षा बीमा है वो वहीं पर समाप्त हो जाएगा, पॉलिसी वहीं पर रद्द हो जाएगी। वैसे ही अगर किसी के अकाउंट में बारह रुपए भी मेंटेन नहीं है और ये अकाउंट डेबिट नहीं हो पाया, तो उस कंडीशन में ऑटोमेटिकली इस प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की जो बीमा है, बीमा कवर है, वहीं पर लैप्स हो जाएगी, वहीं पर रद्द कर दी जाएगी। तो इतना अकाउंट तो मेंटेन करना पड़ता है, इतना अकाउंट बैलेंस, और जो कि ऑटोमेटिकली अकाउंट से डेबिट होता है। ठीक है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसके अंतर्गत जो आपके इस बीमा योजना के अंतर्गत 18 से 70 वर्ष आयु वर्ग के लोग इस बीमा योजना का लाभ ले सकते हैं। 12 रुपए वार्षिक प्रीमियम राशि है बीमा कवर। अगर जैसे खाता धारक है उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसके नॉमिनी को 2 लाख रुपए, स्थायी विकलांगता और अस्थायी विकलांगता। स्थायी विकलांगता का मतलब मान लीजिए जो आपका बीमा धारक है उस बीमा धारक का एकदम जो है काफी डेंजर तरीके से एक्सीडेंट हुआ, इतना खतरनाक एक्सीडेंट हुआ कि मान लीजिए उसका पैर फ्रैक्चर हो गया, पैर फ्रैक्चर हो गया और पैर इतने बुरी तरीके से फ्रैक्चर हुआ कि डॉक्टरों को उनका उसका पैर ही काटना पड़ा। ठीक है, काफी ज्यादा डैमेज हो चुका था पैर, जिस कारण से उसको उसका पैर काटना पड़ा। तो ये क्या होगा आपका परमानेंट परमानेंट डिसेबिलिटी, यानी कि आपका स्थायी विकलांगता। इस दशा में 2 लाख रुपए प्रदान किया जाएगा आपके बीमा धारक को। और अस्थायी विकलांगता यानी कि एक्सीडेंट जो हुआ किसी बीमा धारक का और एक्सीडेंट के बाद वो उसका पैर फ्रैक्चर हुआ, उसे रिकवर होने में काफी ज्यादा समय लगेगा। पैर ठीक तो हो जाएगा लेकिन पैर जो है उतना मजबूत नहीं रहेगा जैसे कि पहले था। तो ये क्या होगा आपका अस्थायी विकलांगता, अस्थायी विकलांगता जो कि कुछ समय के लिए है। 1 लाख रुपए का इसमें बीमा कवर प्रदान किया जाएगा इस प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत। हमारे प्रदेश में 72.10 लाख लाभार्थी जून 2021 तक की स्थिति में इस बीमा योजना के अंदर शामिल है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका अटल पेंशन योजना। अटल पेंशन योजना ये भी प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना का ही एक पार्ट है। इसमें 18 से लेकर के 40 वर्ष आयु वर्ग के लोग इस योजना के लिए पात्र होंगे। इसमें एक निश्चित राशि 20 वर्ष तक जमा करनी होती है। अब ये निश्चित राशि क्या है आगे हम देखेंगे। देखिए इस योजना के अंतर्गत जो है असंगठित असंगठित निजी क्षेत्र, ध्यान दीजिएगा, असंगठित निजी क्षेत्र में कार्यरत श्रमिक इस योजना का लाभ ले सकते हैं। असंगठित निजी क्षेत्र का मतलब जैसे कि देखिए एक होता है आपका गवर्नमेंट सेक्टर और एक होता है प्राइवेट सेक्टर। यहां पे क्या बोल रहा है आपका प्राइवेट सेक्टर, निजी क्षेत्र। कैसा निजी क्षेत्र? असंगठित। असंगठित का मतलब जैसे कि आपका जो श्रमिक वर्ग रहते हैं उनका भी एक ग्रुप होता है, जैसे कि हमारे छत्तीसगढ़ में चलता है आपका श्रमिक कर्मकार संगठन मंडल, उसमें वो उनको अपना पंजीयन कराना होता है, ठीक। लेकिन हर कोई श्रमिक उस आपके संगठन मंडल में अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराता। इसमें क्या बोल रहा है? असंगठित। असंगठित मतलब मान मान लीजिए कोई एक निजी कंपनी में कोई एक प्यून है, ठीक है, कोई एक प्यून है निजी कंपनी का, कोई महिलाएं जो लोगों के घर घर जाकर के बर्तन मल करके अपना गुजारा करती है, कोई आपके ठेक, ठेकेदार के अंदर कोई मजदूरी कार्य करता है बिल्डिंग निर्माण वाले में, तो ऐसे लोग असंगठित क्षेत्र, संगठित क्षेत्र का मतलब किसी एक जगह पर रजिस्टर्ड होना, यानी कि जैसे मैंने आपको बताया श्रम श्रम कर्मकार मंडल के अंतर्गत हमारे छत्तीसगढ़ में बहुत श्रमिक आपके रजिस्टर्ड होते हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। इसमें क्या बोल रहा है, असंगठित निजी क्षेत्र के, असंगठित निजी क्षेत्र में कार्यरत श्रमिक, ठीक, इन्हें जो है आपके 60 वर्ष की आयु के बाद इन्हें पेंशन दिया जाएगा और जो जो पेंशन की राशि है ये 1000 से 5000 रुपए प्रति माह मासिक हो सकती है। अब 1000 से 5000 रुपए का मतलब देखिए इसमें क्या होगा कि जो भी आपका असंगठित क्षेत्र में कार्यरत श्रमिक इस योजना को लेगा उसे 20 वर्ष तक एक निश्चित राशि, एक निश्चित राशि उसे लगातार जमा करनी होगी, जिसके बाद जब उसकी आयु 60 वर्ष की हो जाएगी, 60 वर्ष के बाद जो है उसे प्रति माह पेंशन राशि प्रदान की जाएगी और ये पेंशन राशि डिपेंड करेगा कि उसने 20 वर्षों में कितना मिनिमम अमाउंट डिपॉजिट किया है। मान लीजिए अगर कुछ उसने पर्टिकुलर मिनिमम अमाउंट डिपॉजिट किया तो उसे 1000 रुपए मिलेगा, अगर उससे ज्यादा डिपॉजिट कर रहा है तो 2000 मिलेगा, उससे ज्यादा कर रहा है तो 3000 मिलेगा। वो डिपेंड करेगा। देखिए वो स्लैब क्या है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, कितना राशि जमा करेगा वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन डिपेंड करता है कि उसने इस 20 सालों में कितनी राशि जमा करी है, उसे कितना मासिक आपका पेंशन चाहिए, उसके हिसाब से यहां पे अमाउंट डिसाइड होता है और उतना अमाउंट उसे 20 साल तक डिपॉजिट करना होगा। उसके बाद जब वो उसकी आयु 60 साल की हो जाएगी, 60 साल की आयु पूर्ण होने के पश्चात उसे वो राशि पेंशन के रूप में मिलेगा, ठीक है। इस अटल पेंशन योजना के अंतर्गत जून 2021 तक की स्थिति में हमारे प्रदेश में 4.55 लाख, 4.55 लाख लाभार्थी मौजूद है, ठीक। नेक्स्ट है आपका सुकन्या समृद्धि योजना। ये योजना भी काफी इंपॉर्टेंट है। सुकन्या समृद्धि योजना जो कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ही एक पार्ट है। बेटियां बोझ नहीं होती, इस उद्देश्य से सरकार के द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत की गई थी और इसी योजना के अंतर्गत आपका बेटियां बोझ नहीं होती इस नारे के साथ सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत की गई थी 22 जनवरी 2015 को। देखिए एक्चुअली क्या है, जो हमारा रूढ़िवादी समाज है उसमें यह मानसिकता फैली हुई है कि बेटियां बोझ होती है, ठीक है। आज भी यहां शहरों में भी रहने वाले बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी यह मानसिकता है कि बेटी के जन्म के साथ ही उसे बोझ समझा जाता है, यानी कि बेटी के जन्म के पश्चात उसके पढ़ाई लिखाई का, उसके रहने खाने का खर्च, फिर उसके शादी का खर्च, और शादी होकर के बेटी को पराया धन समझा जाता है, बेटी शादी होकर के चले जाएगी उसे दहेज देना पड़ेगा, ऐसी मानसिकता फैली हुई है हमारे इस रूढ़िवादी समाज में। इस मानसिकता को दूर करने के लिए, ताकि बेटियों को बोझ न समझे, इसके लिए सरकार ने शुरू किया आपका सुकन्या समृद्धि योजना। सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत हुई 22 जनवरी 2015 को। इसमें 10 वर्ष से कम आयु की, 10 वर्ष से कम आयु की बालिकाओं का बालिकाओं का जो है इसमें बैंक अकाउंट खुलाया जा सकता है। देखिए जनरली क्या होता है कि हम जो बैंक अकाउंट खुलाते हैं उसमें मिनिमम इंटरेस्ट रेट मिलता है हमको तीन परसेंट के आसपास, लेकिन इस सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत लगभग 7.6, जस्ट डबल, लगभग 7.6 के आसपास जो है आपका यहां इसमें इंटरेस्ट रेट मिलता है। तो जो आपके किसी भी परिवार में अगर कोई बालिका है तो मैक्सिमम दो, मैक्सिमम दो बालिकाओं का, एक परिवार की, एक माता पिता की अधिकतम दो बालिकाओं का अकाउंट खुलाया जा सकता है आपके सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत, जिसमें ढाई सौ रुपए सालाना की न्यूनतम राशि जमा करनी होती है। ठीक है, ढाई सौ रुपए सालाना की न्यूनतम राशि जमा करनी होती है। देखिए इसमें जो है अधिकतम दो बालिकाओं के लिए ये सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत खाता खुलवाया जा सकता है। इसका लिमिट क्या है? कम से कम ढाई सौ रुपए, अधिक से अधिक डेढ़ लाख रुपए। लोग अपने समर्थता के हिसाब से, मान लीजिए कोई गरीब परिवार है, उसे अगर अपने बेटी का खाता खुलाना है तो वो ढाई सौ रुपए के साथ एक साल में कम से कम, एक साल में कम से कम ढाई सौ रुपए उसे डिपॉजिट करना होगा। ठीक है, और कोई सक्षम है तो वो अधिक से अधिक डेढ़ लाख रुपए एक साल में डिपॉजिट कर सकता है, डेढ़ लाख से ज्यादा नहीं सालाना। ठीक है, ऐसा नहीं है कि किसी ने अकाउंट खुला दिया और छोड़ दिया, कम से कम उसे उसे जो है ढाई सौ रुपए हर साल उसे डिपॉजिट करना होगा। ठीक, और ये जो आपका डिपॉजिट है ये कब तक करेंगे? जिस डेट से खाता खुलवाया गया है उस डेट से अगले चौदह साल तक लगातार इसमें पैसा डिपॉजिट कर सकते हैं, कितना भी, कम से कम ढाई सौ, अधिक से अधिक डेढ़ लाख तक। इसकी मैच्योरिटी कब होगी? जब जो आपके बालिका, बालिका की जब उम्र जो है, बालिका जो है जब इक्कीस साल की हो जाएगी, ठीक है, तब इसका अमाउंट मैच्योर हो जाएगा, यानी कि इससे पैसा निकाल सकते हैं। या जब बालिका की शादी हो रही है, हमारे देश में जो है अठारह वर्ष के बाद कभी भी बालिकाओं की शादी करा दी जाती है, या तो इक्कीस साल या फिर जब बालिका की शादी हो रही है, तो शादी होने की दशा में भी जो मैच्योरिटी का अमाउंट है उसे निकाला जा सकता है। इसमें 50% अमाउंट विड्रॉल किया जा सकता है। कब? जब बालिका 18 वर्ष की हो जाए तो वो अपने एजुकेशन पर्पज से जो, जो, जो अमाउंट जो डिपॉजिट है उसमें से 50% की राशि निकाल सकती है। इस सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत अप्रैल 2021 तक की स्थिति में ब्याज दर रहा आपका 7.6%। हर तिमाही आधार पर ये जो ब्याज दर है ये रिवाइज होता है, लेकिन अप्रैल 2021 के बाद से ये चेंज नहीं हुआ है। इसमें मैक्सिमम अगर आप ध्यान देंगे तो 2015-16 की स्थिति में इसका जो आपका इंटरेस्ट रेट है ये 9.2% तक जा चुका है। ठीक है, 9.2% तक जा चुका है। यह है आपका सुकन्या समृद्धि योजना, जिसमें अप्रैल 2021 तक की स्थिति में इसमें जो आपका यानी कि एट प्रेजेंट जो इसमें इंटरेस्ट रेट मिलता है वो है आपका 7.6% ईयरली, जबकि 2015-16 में इसमें जो इंटरेस्ट रेट है ये 9.2% तक भी जा चुका है। ठीक, नॉर्मली जो बैंक अकाउंट है उसमें तीन परसेंट के आसपास ब्याज मिलता है, इसमें लगभग आपका साढ़े सात परसेंट के आसपास ब्याज मिल रहा है, सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट ब्याज मिल रहा है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मुद्रा योजना। मुद्रा योजना M U D R A, ठीक है, मुद्रा योजना micro unit development refinance agency, इसका फुल फॉर्म है। ये जो आपका मुद्रा योजना है इसकी शुरुआत हुई आपके 8 अप्रैल 2015 को। नाम से ही स्पष्ट है, माइक्रो यूनिट डेवलपमेंट यानी कि सूक्ष्म एवं लघु व्यवसाय उद्योगों के विकास के लिए ये मुद्रा योजना लाया गया। देखिए ये मुद्रा योजना क्या है, ये एक प्रकार की ऋण योजना है। जनरली क्या होता है, जो बड़े-बड़े उद्योग होते हैं, ठीक है, जो बड़े-बड़े आपके इंडस्ट्री होते हैं, उन्हें उनके टर्नओवर के आधार पर उन्हें कोई भी बैंक लोन देने के लिए तैयार होता है। लेकिन जो सूक्ष्म उद्योग होते हैं, जो छोटे उद्योग होते हैं, उन्हें जनरली कोई भी बैंक आपका लोन देने के लिए तैयार नहीं होता। इस कारण से सरकार ने लाया आपका मुद्रा योजना, जो कि मुख्यतः आपके सूक्ष्म एवं लघु व्यवसाय को टारगेट करते हुए इस योजना को लाया गया। देखिए इसमें तीन चरण में ऋण राशि प्रदान की जाती है। एक है शिशु, दूसरा किशोर और तीसरा है तरुण। शिशु वर्ग के अंतर्गत आने वाले व्यवसाय को अधिकतम पचास हजार रुपए तक का ऋण प्रोवाइड किया जाता है। किशोर वर्ग के अंतर्गत आने वाले उद्योगों को 50 से लेकर के 5 लाख तक का ऋण मुहैया कराया जाता है और तरुण वर्ग के अंतर्गत आने वाले उद्योगों को 5 से लेकर के 10 लाख रुपए तक की राशि ऋण के रूप में उपलब्ध कराई जाती है। इंपॉर्टेंट है, मुद्रा योजना योजना की शुरुआत कब हुई, इससे भी प्रश्न आया हुआ है। मुद्रा योजना का फुल फॉर्म क्या है, micro unit development refinance agency, इससे भी आपका क्वेश्चन आया हुआ है। मुद्रा योजना के जो तीन चरण है जिसमें ऋण राशि प्रदान की जा रही है, इससे भी प्रश्न आया हुआ है। ठीक है, तो थोड़ा सा तीनों को अच्छे से कीजिएगा। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है प्रदेश में बैंकिंग कार्यों की गतिविधियां। इसको बस एक एक नजर में कर लीजिए। देखिए हमारे प्रदेश में जो है आपके जून 2000, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी अगर वित्तीय समावेशन से मेंस आंसर राइटिंग में अगर कुछ लिखने के लिए आता है तो ये इसको आप लिख सकते हैं। हमारे प्रदेश में जो है बैंकों की संख्या जून 2021 तक की स्थिति में सैंतालीस, हमारे हमारे प्रदेश में ओवरऑल आपके सैंतालीस बैंक है, जिसकी शाखाएं सैंतालीस बैंक है बोला जा रहा है ना, यहां ध्यान दीजिएगा। देखिए उसकी ओवरऑल शाखाएं कितनी है, तीन हजार एक सौ छत्तीस, तीन हजार एक सौ छत्तीस। एटीएम की संख्या कितनी है, वो है तीन हजार तीन सौ बीस, जबकि हमारे छत्तीसगढ़ में आपका ध्यान दीजिएगा एक लाख बयानवे हजार तीन सौ चौबीस दशमलव तीन शून्य राशि ये जो है करोड़ में है, एक लाख बयानवे हजार तीन सौ चौबीस करोड़ रुपए की राशि हमारे छत्तीसगढ़ में डिपॉजिट है बैंकों में। ठीक, अब देखिए रुपे कार्ड, अभी हमने देखा था पिछले बार रुपे कार्ड। ये जो रुपे कार्ड क्या है, ये एक प्रकार का डेबिट कार्ड है वित्तीय लेन देन के लिए। इससे पहले जो आप यूज करते होंगे जब कभी बैंक अकाउंट खुलाएंगे तो वहां आपको मिलता है एक डेबिट कार्ड, रुपे कार्ड, जिससे आप एटीएम से पैसा विड्रॉल कर सकते हैं। देखिए इससे पहले जो है आपका जो कार्ड चलता है डेबिट कार्ड, वो था आपका वीजा कार्ड, और एक चलता था आपका मास्टर कार्ड। ये दोनों के दोनों जो कार्ड है ना, ये विदेशों की कंपनियां हैं, अमेरिका की कंपनी है। तो जनरली ये जो कार्ड है, ये देखिए, ये सिक्योरिटी पर्पज से गवर्नमेंट ने क्या किया, अपना खुद का एक कार्ड लॉन्च लॉन्च किया जिसका नाम है आपका रुपे कार्ड। क्या होता है कि जनरली सिक्योरिटी पर्पज से जो भी हमारे जो खाता धारक है, जो बैंक में जो आपके खाता धारक है, उनका डाटा कहीं ना कहीं डेबिट कार्ड के थ्रू ये चले जाता था विदेशों में, ठीक। उसके साथ साथ ये जो आपकी कंपनी थी वीजा और मास्टर कार्ड, ये हैवी अमाउंट जो है आपका लेती थी कार्ड प्रोवाइड कराने के एवज में। इस कारण से हमारे हमारे देश में जो है सरकार ने रुपे कार्ड लॉन्च किया 8 मई 2014 को, जो कि जनरली जो इसका इशू प्राइस होता है ये कुछ भी नहीं, जीरो होता है, ठीक है। जब कभी भी आप खाता खुलवाएंगे तो आपको फ्री में ही एक डेबिट कार्ड दे दिया जाता है, रुपए का डेबिट कार्ड। अगर आप वीजा का मंगेंगे तो कम से कम डेढ़ सौ से ढाई सौ रुपए चार्ज लिया जाता है। देखिए ये क्या है, ये भारतीय बैंकों और भारत में वित्तीय संस्थानों में इलेक्ट्रिक भुगतान की अनुमति प्रदान करता है ये रुपे कार्ड। देखिए ये जो आपका रुपे कार्ड है इसे नियोजित यानी कि इसे इसके इसे कंट्रोल कौन करता है, ये है आपका एनपीसीआई, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान प्रणाली, ये इसे जो है नियोजित करता है। और इसमें सुविधा क्या मिलती है, यह भारतीय बैंकों को काफी कम एवं सस्ती लागत पर कार्ड प्रोवाइड कराता है। कौन सा कार्ड? डेबिट कार्ड प्रोवाइड कराता है ये रुपे, ठीक है, जो कि एक डेबिट कार्ड कंपनी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका ई शक्ति योजना। ई शक्ति योजना ये क्या है, ध्यान समझिएगा। ई शक्ति योजना यह स्वयं सहायता समूहों के डिजिटाइजेशन से, ठीक है, अभी जो है आपका वर्तमान का जो समय समय है ये डिजिटल का जमाना है, तो ये जो हमारे प्रदेश में जो स्वयं सहायता समूह है यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप है, ठीक है, सेल्फ हेल्प ग्रुप, स्वयं सहायता समूह के डिजिटाइजेशन से संबंधित है आपका ई शक्ति योजना। इसकी शुरुआत हुई थी 15 मार्च 2015 को नाबार्ड के द्वारा इस ई शक्ति योजना की शुरुआत हुई थी। इसका जो क्रियान्वयन है ये हमारे प्रदेश के छह जिलों में किया जा रहा है 31 दिसंबर 2021 तक की स्थिति में। छह जिले कौन कौन से हैं? राजनांदगांव, दुर्ग, बिलासपुर, बस्तर, दंतेवाड़ा और रायगढ़। इन छह जिलों में इसका क्रियान्वयन किया जा रहा है। उपलब्धि क्या है? इन छह जिलों में अब तक तिरालीस हजार आठ सौ तिरपन सहायता समूहों को डिजिटाइज किया जा चुका है, ठीक है, और 40% समूहों को ऋण भी दिया जा चुका है। इसके अंतर्गत देखिए स्वयं सहायता समूहों के डिजिटाइजेशन संबंधित है, तो आपके इन छह जिलों के तिरालीस हजार आठ सौ तिरपन सहायता समूहों को ऑलरेडी डिजिटलाइज किया जा चुका है, ठीक है। तो ये आप बस इसका डेट याद रखिएगा कि ई शक्ति योजना स्वयं सहायता समूह के डिजिटाइजेशन संबंधित है और ये कब लागू हुआ, 15 मार्च 2015 को। नेक्स्ट है आपका कृषक क्लब और कृषक उत्पाद संगठन, इससे भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। देखिए नवंबर 2021 तक के स्थिति में हमारे प्रदेश में जो आपके कार्यरत जो कृषि क्लब है, कृषक क्लब है, उनकी संख्या है 700, जबकि कृषक उत्पादक जो संगठन है उनकी संख्या है आपका संतावन, सात सौ और संतावन। ध्यान दीजिएगा, इसका जो उद्देश्य है वो निविष्टों का प्रबंधन, उत्पादन, एक, एकत्रीकरण, अधिप्राप्ति विपणन, अगर देखो मैं सरल शब्दों में समझाऊं, ये तो आपके इकोनॉमिक सर्वे का है। एक्चुअली ये क्या है, ये कृषकों का एक ग्रुप है, जो आपके फार्मर्स है, जो किसान है, उनका एक क्लब है, उनका एक ग्रुप है। ये क्या करता है, जो कृषि संबंधित जो आपके जो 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 नई नई जो तकनीक आती है, तो ये ग्रुप आपस में मिलकर के इन ग्रुप के लोगों को समझाया जाता है, उन्हें प्रशिक्षित किया जाता है, नए बाजार के बारे में समझाया जाता है, मार्केट के बारे में समझाया जाता है। ये है आपका कृषक क्लब, ठीक है। तो इसे आप पढ़ सकते हैं। ये आपका जो इकोनॉमिक सर्वे में जो शब्द यूज किए गए हैं वो शब्द है, लेकिन आसान शब्दों में ये कृषकों का एक ग्रुप है, एक समूह है। तो हमारे जो प्रदेश है, प्रदेश में कृषक क्लब, कितने कृषक क्लब कार्यरत है तो वो है 700, और कृषि कृषक उत्पाद संगठनों की संख्या कितनी है वो है आपकी संतावन, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सहकारिता। देखिए सहकारिता, सहकारिता का मतलब क्या होता है, कॉर्पोरेटिव। देखिए क्या होता है कि जो आपके बैंक होते हैं वो जनरली आपके कमर्शियल बैंक होते हैं, ठीक है। जो बैंक होते हैं वो कैसे होते हैं, कमर्शियल होते हैं। और जो एक ये यहाँ पे कुछ बैंक बताया गया है जो कि है आपके सहकारी बैंक। कमर्शियल बैंक का उद्देश्य क्या होता है, लोगों को, लोगों के पैसे डिपॉजिट करके थोड़ा सा ज्यादा ब्याज दर पर लोन देना, ठीक है। यानी कि हमें, हम अगर अपना जो एक अमाउंट बैंक में डिपॉजिट करते हैं तो बैंक हमें तीन परसेंट का ब्याज देती है और किसी अन्य व्यक्ति को जो है सात परसेंट आठ परसेंट में लोन देती है। तो बीच का जो अमाउंट है वो क्या होता है, बैंक की कमाई। लेकिन इस सहकारिता के अंतर्गत जो बैंक होते हैं ये कमाई के उद्देश्य से नहीं, लोगों के मदद के उद्देश्य से खोले जाते हैं। कम से कम ब्याज दर पर लोगों को जो है ऋण उपलब्ध कराना, ये इन बैंक का मेन उद्देश्य होता है। देखिए हमारे छत्तीसगढ़ का जो है जो सबसे प्रमुख सहकारी बैंक है वो है छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक, जिसे एपेक्स बैंक भी कहा जाता है। इसकी संख्या है एक, जबकि जिला सहकारी केंद्रीय बैंक की संख्या कितनी है, छह। लास्ट ईयर तक सात था, ठीक है। जिनके पास लास्ट ईयर का इकोनॉमिक सर्वे है वो उसमें चेक कीजिएगा, उसमें सात था, लेकिन इस बार के इकोनॉमिक सर्वे में केवल छह सहकारी बैंकों का जिक्र किया गया है, एक गायब है, ठीक है। थोड़ा सर्च कीजिएगा कौन सा गायब है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। यहां देखो मैं आपको बता क्यों रहा हूं कि एक्चुअली में इकोनॉमिक सर्वे के डाटा से हम ज्यादा छेड़छाड़ नहीं कर सकते। इकोनॉमिक सर्वे में जितने डाटा दिए गए हैं उतने ही डाटा हम मेंशन करते हैं। कुछ जैसे आप में से कुछ लोग कमेंट करके बोले कि सर पिछले साल आपने सात पढ़ाया था, इस साल आप छह पढ़ा रहे हैं, तो इकोनॉमिक जो गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे है उसमें ही छह बताया गया है, एक को हटा दिया है, ठीक है। तो थोड़ा सा सर्च कीजिए कौन सा हटाया है। लास्ट ईयर मैंने पढ़ाया था और आपको लास्ट ईयर का जिसके पास इकोनॉमिक सर्वे होगा उसको भी ये डाटा मिल जाएगा, तो उसको पढ़ करके रखिएगा और नीचे कमेंट करके बताइएगा कि इसमें से कौन सा एक गायब है। टोटल सात है, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे में केवल छह का जिक्र है, ठीक। देखिए अगर हम जिला सहकारी केंद्रीय बैंक की बात करें तो इनकी संख्या छह, जो कि जनरली सात होनी चाहिए थी। कौन कौन से है, एक तो आपके पांच हमारे छत्तीसगढ़ में संभाग है, पांच संभाग के पांच संभाग मुख्यालय, कौन कौन सा, रायपुर, दुर्ग, एक है बिलासपुर, अंबिकापुर और एक है आपका जगदलपुर, ठीक है। रायपुर रायपुर संभाग का मुख्यालय, दुर्ग दुर्ग संभाग का मुख्यालय, बिलासपुर बिलासपुर संभाग का मुख्यालय, सरगुजा संभाग का मुख्यालय अंबिकापुर और आपको बस्तर संभाग का मुख्यालय जगदलपुर, ठीक है। तो ये हो गया पांच। और छठवां आपको याद रखना है राजनांदगांव, जो कि क्षेत्रफल के आधार पर हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा जिला था। था का मतलब अब तो तैंतीस जिले बन गए, कई टुकड़ों में बढ़ चुका है, ठीक। तो देखिए, तो इस प्रकार से याद कर सकते हैं आपके इनकी संख्या। अब इसके अंतर्गत कौन कौन से इसका जो कार्य क्षेत्र है, कार्य क्षेत्र है मतलब इसकी इसकी जो शाखाएं हैं ये कहां कहां फैली हुई है। जैसे रायपुर का धमतरी, महासमुंद, गरियाबंद, बलौदाबाजार, रायपुर, यानी कि जो इसके अंतर्गत जो जिले आ रहे हैं। वैसे दुर्ग के अंतर्गत दुर्ग, बालोद, बेमेतरा, ठीक। राजनांदगांव के अंतर्गत राजनांदगांव और कबीरधाम, अंबिकापुर के अंतर्गत अंबिकापुर, सूरजपुर, बलरामपुर, कोरिया, जबकि जगदलपुर के अंतर्गत है आपका जगदलपुर, कांकेर, दंतेवाड़ा, बीजापुर, नारायणपुर, कोंडागांव और आपका सुकमा, ठीक। अब प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से किस जिला सहकारी बैंक का कार्य क्षेत्र सर्वाधिक है या सबसे बड़ा है, तो आंसर क्या होगा, वो होगा आपका जगदलपुर, क्योंकि देख रहे हैं इसका विस्तार कहां पर है, पूरे के पूरे सात जिलों में है। अब प्रश्न पूछा जाएगा कि जिला सहकारी बैंक प्रदेश के किस जिला सहकारी बैंक की सर्वाधिक शाखाएं हैं, तो वो है आपका रायपुर। कितनी शाखाएं हैं, 69। एक प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से प्रदेश के किस जिला सहकारी बैंक ने अपनी शाखाओं में ऑनलाइन बैंकिंग ऑनलाइन बैंकिंग की सुविधा प्रारंभ की, तो वो है आपका दुर्ग जिला सहकारी बैंक, जिसने अपने इस कार्य क्षेत्र में, यानी कि दुर्ग बालोद बेमेतरा वाले कार्य क्षेत्र में इसने ऑनलाइन बैंकिंग की सुविधा प्रारंभ की है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका कृषक ऋण वितरण। जैसे कि मैंने बताया, जो सहकारी बैंक होते हैं इनका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, कम से कम ब्याज दरों पर अधिक से अधिक ऋण उपलब्ध कराना, ठीक है। तो देखिए, हमारे प्रदेश में जो आपके किसान है, जो आपके पशुपालक है, उन्हें कम से कम ब्याज दर पर उन्हें ऋण उपलब्ध कराया जाता है। जैसे कि आपका सबसे पहले देखिए यहाँ क्रमांक है, प्रायोजन यानी कि किस उद्देश्य से ऋण लिया जा रहा है, कितनी अधिकतम राशि ऋण के रूप में दी, दी जा सकती है और ब्याज दर कितना है। हमारे प्रदेश में अगर कोई किसान जो अल्पकालीन ऋण लेता है, देखिए ऋण भी जो है उसकी कुछ कैटेगरी होती है, अल्पकालीन ऋण, मध्यकालीन ऋण और दीर्घकालीन ऋण। तो ऐसे किसान जो कि कम समय के लिए, कम अवधि के लिए ऋण लेते हैं, अल्पकालीन ऋण लेते हैं, तो उन्हें जो है अधिकतम पांच लाख रुपए की राशि इस अल्पकालीन ऋण के अंतर्गत दी जा सकती है और ये राशि शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर दी जाती है। ध्यान देंगे, हमारे प्रदेश में प्रदेश सरकार के द्वारा वित्तीय वर्ष 2014-15 से शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। ध्यान दीजिएगा कि कैसा ऋण है, अल्पकालीन कृषि ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर। किस वर्ष से, वित्तीय वर्ष 2014-15 से। इस ये जो आपका ऋण है ये भी आपका नगद एवं वस्तु के अनुपात में दिया जा रहा है। यानी किसान अगर कुछ चीज खरीदना चाह रहा है तो उसे मेंशन करना पड़ता है, तो उसमें से ये जो पांच लाख रुपए की राशि है उसमें से साठ प्रतिशत अमाउंट उसे कैश के रूप में मिलेगा, जबकि चालीस प्रतिशत अमाउंट जो वस्तु खरीदना चाह रहा है उसे खरीद करके उसे दिया जाएगा। तो यह है आपका अल्पकालीन कृषि ऋण, ठीक है। पांच लाख रुपए शून्य प्रतिशत ब्याज दर के ब्याज दर के इंटरेस्ट रेट पे किसान को दिया जाता है। ठीक, नेक्स्ट है आपका गौ पालन हेतु, यानी कि जो गाय को पालने वाले, जो आपके पालतू जानवरों को पालने वाले जो किसान हैं, उन्हें जो ऋण है वो दिया जाता है दो लाख रुपए। दो लाख रुपए तक का ऋण उन्हें एक प्रतिशत ब्याज दर पर, जबकि दो से तीन लाख रुपए तक का ऋण उन्हें तीन प्रतिशत ब्याज दर पर दिया जाता है। मत्स्य पालन एवं उद्यानिकी कार्य हेतु जो ऋण है ये एक लाख रुपए का ऋण एक प्रतिशत ब्याज दर पर, जबकि एक से तीन लाख तक का ऋण तीन प्रतिशत ब्याज दर पर दिया जाता है। यानी कि अगर आप देखेंगे तो जो जिला सहकारी बैंक है उनके द्वारा कितना मिनिमम इंटरेस्ट रेट पर ऋण मुहैया कराया जा रहा है। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका स्थापित शक्कर कारखाना। हमारे प्रदेश में कुल चार शक्कर कारखाने मौजूद है। एक है आपका भोरमदेव शक्कर कारखाना जो कि मौजूद है रामहेपुर कवर्धा में, दूसरा है महामाया शक्कर कारखाना जो कि मौजूद है आपका केतरा ग्राम सूरजपुर में, एक है आपका मां दंतेश्वर दंतेश्वरी मैया शक्कर कारखाना जो कि मौजूद है करकाभाटा बालोद में, और चौथा है आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल शक्कर कारखाना जो कि मौजूद है पंडरिया कवर्धा में। ये हमारे प्रदेश के कुल चार शक्कर कारखाने हैं। देखिए अगर हम देखेंगे तो इसमें से सबसे पुराना शक्कर कारखाना कौन सा है? हमारे प्रदेश का सबसे पहला शक्कर कारखाना है आपका भोरमदेव शक्कर कारखाना जो कि स्थापित हुआ था, जहां पे उत्पादन कार्य प्रारंभ हुआ था आपके वर्ष दो हज़ार दो तीन में। जबकि सबसे नया शक्कर कारखाना कौन सा है पूछा जाए तो वो है आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल शक्कर कारखाना, जहां का उत्पादन प्रारंभ हुआ था दो हज़ार सोलह सत्रह में। ध्यान दीजिएगा, इससे प्रश्न किस प्रकार से आएगा, इधर शक्कर कारखानों के नाम दे देगा, इधर क्या देगा उनका ग्राम, यानी कि रामहेपुर, केतरा, करकाभाटा, पंडरिया ऐसा देगा, और मैच द फॉलोइंग दे देगा, या कौन सा युग्म आपका असंगत है ऐसे पूछ देगा। तो ये दो इसको याद रखना है। उसके अलावा इधर शक्कर कारखाने के नाम दे देगा, इधर उत्पादन वर्ष दे देगा, मैच द फॉलोइंग करो बोलेगा, ठीक है, यानी कि सुमेलित करो बोलेगा, तो ये इसको जंबल कर देगा, आगे पीछे कर देगा और इसको सुमेलित करने के लिए देगा, ठीक। तो ये उत्पादन वर्ष भी याद रखना है। मां महामाया शक्कर कारखाने का उत्पादन वर्ष नौ दस, दंतेश्वरी मैया शक्कर कारखाने का उत्पादन वर्ष नौ दस, ठीक है, दोनों लगभग एक ही डेट में शुरू हुए थे, कुछ महीनों का आगे पीछे था। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है इसकी पेराई क्षमता। पेराई क्षमता जो कि काउंट होती है आपके टीडीएस में। हमारे प्रदेश में जो आपकी गन्नों की जो पेराई की जाती है, गन्नों को पेराई पेराई किए जाने का मतलब, जैसे आप गन्ने की मशीन देखे होंगे जब गन्ना रस पीने जाते हैं तो वहां पे जो गन्ने को जो डाल करके जो गन्ने का रस निकाला जाता है उसे ही कहा जाता है पेराई करना। तो इसमें जो है सबसे ज्यादा जो पेराई क्षमता है, सबसे ज्यादा जो पेराई क्षमता है इन सभी शक्कर कारखानों में, तो वो है आपके भोरमदेव शक्कर कारखाने की पेराई क्षमता सर्वाधिक है, लगभग पैंतीस सौ टीडीएस के आसपास है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, किसानों से गणना, किसानों से जो है यहां गन्ना आएगा, ठीक है, किसानों से गन्ना खरीदी एवं उत्पादन, ये जो है पेराई वर्ष 2021-22 में, पेराई वर्ष 2021-22 में अगर आप देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, इसमें से अगर आप देखेंगे तो सर्वाधिक पेराई का लक्ष्य किसका था? आपका कवर्धा। यहां पे कवर्धा का मतलब क्या है? आपका भोरमदेव शक्कर कारखाना। बालोद का मतलब मां दंतेश्वरी शक्कर कारखाना, सूरजपुर का मतलब मां महामाया शक्कर कारखाना, पंडरिया का मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल शक्कर कारखाना। तो यहां पर जो सर्वाधिक पेराई का लक्ष्य था वो था आपका कवर्धा का, ठीक, सर्वाधिक पेराई का लक्ष्य था। और देखिए यहाँ पे ये पूरे डाटा को आप पढ़ सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम के हिसाब से मैं आपको वो बता रहा हूं, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो सर्वाधिक पेराई लक्ष्य किसका है, कवर्धा का। गन्ने की सर्वाधिक पेराई कहां पर हुई दे, देखा जाए तो वो भी सर्वाधिक पेराई हुई आपके कवर्धा में, और सर्वाधिक गन्ने का उत्पादन कहां पर हुआ देखा जाए तो वो भी हुई आपके कवर्धा में, ठीक है। तो हमारे प्रदेश में जो भोरमदेव शक्कर कारखाना है वहां पे पेराई का लक्ष्य सर्वाधिक था वित्तीय वर्ष 2021-22 में, वहां पर सर्वाधिक गन्ने की पेराई भी हुई और पेराई के पश्चात सर्वाधिक जो है शक्कर का उत्पादन भी हुआ। शक्कर का उत्पादन देखिए, पेराई जो है ये आपका मेट्रिक टन में है, जबकि शक्कर का उत्पादन आपका क्विंटल में है। उनतीस हजार छत्तीस क्विंटल आपका शक्कर का उत्पादन हुआ। अगर देखा जाए तो हमारे प्रदेश के पूरे के पूरे शक्कर कारखानों को मिला करके हमारे प्रदेश में वित्तीय वर्ष 2021-22 में अठहत्तर हजार दो सौ सत्ताईस क्विंटल शक्कर का उत्पादन हुआ, ठीक है। बाकी इसे हम आप पढ़ सकते हैं, ठीक। जितने इंपॉर्टेंट है मैं केवल उसी को बता रहा हूं, ये सारा चीज हमारे इकोनॉमिक सर्वे के बुक में ऑलरेडी दिया हुआ है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रस्तावित इथेनॉल प्लांट। जो प्रस्तावित इथेनॉल प्लांट है, देखिए ये जो है ये ट्रिपल पी मॉडल पर आधारित है। इथेनॉल प्लांट ये शक्कर कारखाने, देखिए शक्कर कारखाने में जो गन्ने की पेराई के पश्चात उससे बनता है, पेराई के पश्चात जो बचा हुआ जो मटेरियल है उसे कहा जाता है आपका मोलासिस, और उस मोलासिस का उपयोग करके इथेनॉल बनाया जा सकता है। तो इथेनॉल निर्माण के लिए जो है दो प्लांट प्रस्तावित है, एक है आपका मां महामाया सहकारी शक्कर कारखाना जो कि केरता ग्राम सूरजपुर में है, और दूसरा भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना जो कि रामेपुर कवर्धा में है। यहां पर 20 KLPD का महा यानी कि सूरजपुर में 20 KLPD का जो है क्षमता वाला यहां पर इथेनॉल प्लांट स्थापित किया जा रहा है, जिसके लिए आपका एक कंपनी से समझौता हुआ जिसका नाम है VSI Pune, ठीक है, पुणे की एक कंपनी समझौता हुआ, जबकि भोरमदेव में आपका 40 KLPD क्षमता का यहाँ पे इथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाना प्रस्तावित है, जिसके लिए NKJ biofuel private limited, ठीक है, छत्तीसगढ़ डिलीवरी के नाम से जिसे जाना जाता है, उसके साथ यहां पर समझौता हुआ है। हमारे प्रदेश में एक 6 मेगावाट का को जनरेशन पावर प्लांट, यानी कि जो जो गन्ने की पेराई के पश्चात जो आपके अवशेष बचे हुए रहते हैं उससे 6 मेगावाट का यहां पर जो है एक पावर प्लांट स्थापित किया गया। कहां पर? मां महामाया शक्कर कारखाना, ग्राम केरता, ग्राम मर्यादित अंबिकापुर। देखिए जहां पर जो है आपका ये सूरजपुर है, सूरजपुर का जो शक्कर कारखाना है, कई बार आपको सूरजपुर केतरा ग्राम सूरजपुर देगा तो कई बार आपका जो है अंबिकापुर देगा, क्योंकि वहां का जो मेन हेडक्वार्टर कहां है वो है आपके अंबिकापुर में। सबसे डेवलप क्या है? अंबिकापुर, इसलिए मर्यादित अंबिकापुर करके देता है, ठीक है, तो इसको कीजिएगा। नेक्स्ट है आपका प्रदेश में कृषि साख सहकारी समिति का पुनर्गठन। देखिए हमारे प्रदेश में जो है टोटल अगर हम देखें तो हमारे प्रदेश में टोटल आपके इस प्राथमिक कृषि सहकारी साख समितियों की संख्या थी तीन सौ, सॉरी, तेरह सौ तैंतीस। इन 1333 में ध्यान दीजिएगा, इस प्राथमिक कृषि सहकारी साख समिति का जो है पुनर्गठन किया गया वर्ष 2019 में, और वर्ष 2019 में पुनर्गठन करने के पश्चात इसका संशोधन किया गया और 725 नई समितियों का गठन किया गया। तो 725 नई समितियां अगर इसमें जुड़ी तो टोटल ओवरऑल हमारे प्रदेश में प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों की संख्या कितनी हो गई, बीस हजार, सॉरी, दो हजार अंठावन, बीस अंठावन, दो हजार अंठावन समितियों की संख्या है वर्तमान में। तो इसको भी याद रखना है, इससे भी डायरेक्ट प्रश्न पूछ सकता है। इनके कार्य क्या है, इन समितियों के लाभ क्या है, ये आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, प्राथमिक सहकारी साख समितियों के माध्यम से किसानों को ब्याज मूल मुक्त, ब्याज मुक्त अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है। साथ ही धान उपार्जन, रासायनिक उर्वरकों का वितरण आदि कार्य समितियों के माध्यम से किया जाता है। यानी कि किसानों को एक तो अल्पकालीन ऋण जो है देने में, अल्पकालीन ऋण लेने में इनकी मदद करती है किसानों की, साथ साथ धान उपार्जन के लिए जो रासायनिक उर्वरक मिलते हैं उर्वरकों का वितरण, ये सारे कार्य करती है आपकी ये प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियां। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका Indus mega food park. Indus mega food park ये लास्ट ईयर का करंट अफेयर बना था, ध्यान दीजिएगा। ये रायपुर जिले में आपका बेमता सरोरा वाले क्षेत्र में Indus best mega food park स्थापित किया गया है। ये पूर्ण हुआ या इसका उद्घाटन हुआ 3 जून 2021 को। इसका उद्घाटन किया गया केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा। ये केंद्रीय कृषि मंत्री है हमारे देश के। ठीक है, किसान, इसका जो उद्देश्य है किसानों, प्रसंस्करणकर्ता, खुदरा विक्रेताओं को एक साथ ला करके कृषि उत्पाद बाजार, बाजार से जोड़ने के लिए एक तंत्र यानी कि एक सिस्टम प्रदान करना, ताकि मूल्यवर्धन, मूल्यवर्धन को अधिक, अपव्यय को कम, यानी कि ज्यादा से ज्यादा जो है आपका इनकम जनरेट कर सके, वेस्टेज कम हो, किसानों की आय को ज्यादा करके रोजगार के नए अवसरों का सृजन करना। विशेष बात क्या है कि इस फूड पार्क से करीब 5000, हमारे प्रदेश के 5000 लोगों को रोजगार मिलेगा और लगभग 25,000 किसान लाभान्वित होंगे। तो ये है आपका Indus best mega food park. कहां पर है? रायपुर जिले में। किस स्थान पर है? तो ये मौजूद है आपका बेमता सरोरा क्षेत्र में। ठीक है, तो ये है कंप्लीट आपका अध्याय 6 संस्थागत वित्त एवं विनियोजन, जिसमें शुरू में जो आपकी योजना वाला जो टॉपिक था वो काफी इंपॉर्टेंट था, उसको डिटेल में पढ़िएगा। बाकी इसमें आंकड़े पढ़ने, कब उद्घाटन हुआ, लोकेशन कहाँ है, बाकी ये उद्देश्य, आपके उद्देश्य विशेष, ये सब बातें आपके मेन आंसर राइटिंग में ही काम आती है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, बाकी देखेंगे हम कल के क्लास में अध्याय 7 कृषि एवं संबद्ध सेवा। ठीक है, चलिए।